शहर में corona महामारी से मृत्यु का आंकड़ा बढ़ा हुआ है। ऐसे में शव का अंतिम संस्कार करने के लिए गंगाबाई घाट पर इतनी शव की संख्या बढ़ी है कि अब गंगाबाई घाट परिसर में जहां भी थोड़ी बहुत जगह दिखती है, वहीं शव का अंतिम संस्कार किया जा रहा है। गंगाबाई घाट पर एक ही दिन में तकरीबन सत्तर शव का अंतिम संस्कार किया जा रहा है। रात का सन्नाटा और गंगाबाई घाट से उठती आग की लपटें किस प्रकार की है, आइए देखते हैं हमारे संवाददाता संजय मिरी इनकी गंगाबाई घाट से ग्राउंड रिपोर्ट। रात का सन्नाटा और गंगाबाई घाट में। देश में corona संक्रमण के हालात बेकाबू हो चुके हैं। देश के साथ साथ राज्य में और शहरों में भी corona संक्रमण बहुत पांव पसार रहा है। corona ने अब तक के कई लोगों को मौत की नींद सुला दी है। शहर के गंगाबाई घाट पर रोजाना 40 से 50 शव का अंतिम संस्कार किया जा रहा है। मनपा के कर्मी भी अच्छा काम कर रहे हैं। गंगाबाई घाट पर हर दिन अंतिम संस्कार करने का आंकड़ा बढ़ा हुआ है। घाट पर किसी शव का अंतिम संस्कार करना एक टेढ़ी खीर साबित हो रही है। पूरा गंगाबाई घाट फूल चल रहा है। कई शव को अंतिम संस्कार करने के लिए इंतजार करना पड़ रहा है। रात आठ बजे का यह नजारा देखते ही बनता है। जिधर भी नजर जाती लाशों का अंतिम संस्कार होते दिखाई दे रहा है। सत्तर शव को जलाने के बाद गंगाबाई घाट परिसर में उठी आग की लपटों से पूरा गंगाबाई घाट अग्नि से चमक उठा था। यहाँ पर काम करने वाले कर्मचारी भी बहुत ही अच्छी सेवा दे रहे हैं। गंगाबाई घाट का ये मंजर है कि जहाँ भी जगह मिलती तत्काल लकड़ी पर चिता जला रहे हैं, तो वही कुछ लाशें वेटिंग पर दिखाई दिए हैं। गंगाबाई का घाट पूरे भारतवर्ष में प्रसिद्ध है। corona नियमों का पालन करना बेहद जरूरी है, वरना वो दिन दूर नहीं कि पूरे शहर भर में जगह-जगह अंतिम संस्कार की इसी तरह की ज्वाला दिखाई देगी।
गंगाबाई घाट की स्थिति दर्शकों ये है कि वहां पर 60 से 70 रोजाना शव का अंतिम संस्कार किया जा रहा है। आप ये विजुअल देख रहे हो इस समय में जो टीवी पे शुरू है, ये नजारा है शहर के गंगाबाई घाट का। इससे अनुमान लगाइए कि और कितने ऐसे घाट हैं जहां पे इस तरह से शव का अंतिम संस्कार संस्कार हो रहा है। इसका, इससे ये साफ जाहिर होता है कि corona ने अब इस कदर पांव पसार दिए हैं और सबको मौत की आगोश में लेने के लिए पूरी तरह से तैयार है। अब तक के हजारों से ज्यादा की लोगों की मौतें corona से हुई है। कई लोग घर में corona संक्रमित भी पाए गए हैं। कुछ तो ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी टेस्ट भी नहीं करवाई, ना परिवार की करवाई ना खुद की करवाई। ऐसे दर्शकों के लिए ये कहना चाहते हैं कि यदि हम सहयोग नहीं करेंगे तो करेगा कौन?
INBCN news के लिए गंगाबाई घाट से संजय मिरी इनकी रिपोर्ट।